Welcome back. मग तुम्ही कशा आहात, आप कैसे हो, नीचे कमेंट करके जरूर बता सकते हो। हम आज आ चुके हैं एक डिफरेंट वीडियो के साथ और हाँ, हमारे पास है Primebook wifi और आज की इस वीडियो में इसके बारे में हम बात करेंगे। और मैं बहुत ही क्यूरियस था अमन वर्मा और चित्रांशु महंत को शार्क टैंक में देख के, क्योंकि इन्होंने ही 2023 में इस लैपटॉप को लॉन्च किया था, स्पेशली स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए। उसके बाद ऑफ कोर्स यार मैंने भी ऑनलाइन जाके इस प्रोडक्ट के बारे में पढ़ा, रिसर्च किया और कुछ हमने टेस्टिंग भी की है, तो उसके बाद ये प्रोडक्ट मुझे एक्चुअली यूजफुल लगा। और अब तक ये बहुत सारे एनजीओज, एडीटेक्स और स्कूलों के साथ मिलके काम कर चुके हैं और बहुत सारे लोगों ने इस लैपटॉप को खरीदा भी हुआ है। और फ्लिपकार्ट के ऊपर आप देख सकते हो रेटिंग भी आपको हाई देखने मिल जाती है, लगभग 4.2 प्लस की रेटिंग है। जब लोगों को ये प्रोडक्ट पसंद आता है तब लोग प्रोडक्ट के ऊपर रेटिंग करते हैं, तो रेटिंग तो अच्छी है। तो चलो यार इस प्राइम बुक की फटाफट अनबॉक्सिंग भी कर लेते हैं और बहुत सारे features भी एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो बॉक्स के ऊपर सबसे ऊपर मेड इन इंडिया लिखा हुआ है, मतलब ये मेड इन प्रोडक्ट है। और उसके साथ साथ कुछ features भी यहाँ पे मेंशन है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो वाईफाई की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है, टू गीगाहर्ट्ज़ का आर्म प्रोसेसर है, 11.6 इंच का बड़ा स्क्रीन देखने को मिल जाता है, 64 एंड 128 जीबी की स्टोरेज देखने को मिल जाती है, 6 आवर प्लस का यहाँ पे बैटरी लाइफ भी देखने को मिल जाएगा और एंड्रॉयड ऐप्स को भी आप एक्सेस इसके अंदर कर सकते हैं। हाँ यार, तो चलो फटाफट बॉक्स को खोल लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे ऊपर आपको वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है, after sale service support 1 year की वारंटी देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको व्हाट्सएप एंड कॉल का सपोर्ट डायरेक्ट देखने को मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक नंबर मेंशन है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक यूजर मैनुअल भी देखने को मिल जाता है, मतलब यूजर गाइड है ये बेसिकली। और यहाँ पे कौन सी की किसके लिए फंक्शन करती है, सारे शॉर्टकट्स यहाँ पे मेंशन है। और उसके साथ साथ यहाँ पे आप की मैपिंग भी कर सकते हो, मतलब इस लैपटॉप को आप gaming के लिए भी यूज कर सकते हो की मैपिंग करके, ये भी मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। बाकी ये रहा लैपटॉप, मैं दिखाऊंगा आगे। बाकी चार्जर वगैरह चेक कर लेते हैं। तो हाँ यार, यहाँ पे हमें Type-C के साथ चार्जर देखने को मिलता है, तो यार ये चीज़ मुझे देख के काफ़ी अच्छी लगी। तो चलो इसको निकालते हैं बाहर। और हाँ यार, लाइट वेट देखने को मिलता है, 1.065 केजी का ये लैपटॉप है, तो इजी आप इधर उधर लेके जा सकते हो, मतलब पोर्टेबल देखने को मिल जाता है। और पूरी बॉडी यहाँ पे मैट फिनिश के साथ देखने को मिलती है, दिखने में भी ये प्रीमियम दिख रहा है। बाकी पोर्ट्स की यहाँ पे बात करें, क्योंकि किसी भी लैपटॉप के अंदर जो पोर्ट्स होते हैं ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसके अंदर हमें सबसे पहले Type-C का पोर्ट देखने को मिलता है चार्ज करने के लिए। उसके बाद मिनी HDMI का भी पोर्ट है यहाँ पे, उसके बाद USB का भी पोर्ट देखने को मिल जाता है। और अपोजिट साइड की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे भी आपको माइक्रो SD कार्ड का स्लॉट देखने को मिलता है और इसके अंदर आप पाँच सौ बारह जीबी तक स्टोरेज को एक्सपांड भी कर सकते हो, जो चीज़ अच्छी है। बाकी three point five M M headphone jack का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और फिर से एक एक्स्ट्रा USB का भी पोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मतलब पोर्ट्स तो आपको ज्यादा देखने को मिलते हैं। बाकी नीचे के साइड्स में आपको स्पीकर के ग्रिल भी देखने को मिल जाते हैं। बाकी आप लैपटॉप को जैसे ओपन करते हो तो ऊपर के साइड में आपको 2 मेगापिक्सल का कैमरा भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे 2 माइक्रोफोन का भी सपोर्ट है, मतलब आप मीटिंग्स वगैरह करते हो तो ये माइक्रोफोन ज्यादा काम पे आएंगे।
और उसके साथ साथ आप जैसे ही पावर ऑन करते हो तो यहाँ पे एलईडी लाइट का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। मतलब पावर ऑन करने के बाद यहाँ पे ग्रीन एलईडी लाइट चमकती है, तो ऐसी कुछ एलईडी लाइट्स भी है यहाँ पे। और एक चीज यहाँ पे मैंने नोटिस की, जो हिंज सपोर्ट है ना, ये भी अच्छा है। मतलब जिस एंगल पे आप लैपटॉप को लॉक करना चाहते हो लॉक कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पे मैं लॉक करना चाहता हूँ तो यहाँ पे लॉक हो जाता है, ये स्क्रीन पूरी नीचे नहीं जाती, तो हिंज सपोर्ट भी आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाता है। और जैसे आप पूरे लैपटॉप को मैक्सिमम एंगल के पास लेके जाते हो तो यहाँ पे कीबोर्ड नीचे से थोड़ा ऊपर आता है, इसके वजह से टाइपिंग का एक्सपीरियंस आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। और जो बटन्स है ना, ये भी आपको टेक्टाइल देखने को मिल जाते हैं और हाँ, इजीली यहाँ पे प्रेस होते हैं, तो कीबोर्ड का भी एक्सपीरियंस आपको सही देखने को मिल जाता है। अब कोई भी लैपटॉप हो, डिस्प्ले भी उसका इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो इस लैपटॉप के अंदर हमें 11.6 इंच का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जिसका रिजोल्यूशन आपको one three double six into seven six eight देखने को मिल जाता है। और जितनी मैंने यहाँ पे वीडियो क्वालिटी चेक की यूट्यूब के ऊपर, तो 4K का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, बट वीडियो क्वालिटी आपको फुल एचडी में अच्छी देखने को मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके साथ साथ किसी भी लैपटॉप को चलाने के लिए लगता है एक अच्छा प्रोसेसर, तो इसके अंदर आता है MediaTek 8183 का प्रोसेसर, जो four G B RAM L P D D R three को सपोर्ट करता है। 64 GB की स्टोरेज इसके साथ आपको देखने को मिल जाएगी। वैसे आप माइक्रो एसडी कार्ड से स्टोरेज को एक्सपांड भी कर सकते हो लगभग पाँच सौ बारह जीबी के आसपास। तो यार पाँच सौ बारह जीबी स्टोरेज जो एक्सपांड कर सकते हैं, ये वर्किंग प्रोफेशनल के लिए काम पे आ सकती है। उनके जो भी प्रोजेक्ट वगैरह है ये आप इजीली इस स्पेस के अंदर सेव कर सकते हैं, तो स्टोरेज की भी आपको कोई चिंता करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। वैसे इस प्रोसेसर की जितनी हमने परफॉर्मेंस चेक की, जैसे कि लेक्चर के लिए, मूवीज देखने के लिए, म्यूजिक सुनने के लिए, लिटिल बिट वीडियो gaming के लिए, और हाँ वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो, तो इन चीजों में ये प्रोसेसर स्मूथ फंक्शन करता है। इसकी परफॉर्मेंस मुझे अच्छी देखने को मिली। बाकी दोस्तों ये प्राइम बुक आता है Android-based ओएस के साथ, जिसको बोला जाता है PrimeOS। और ये जो PrimeOS है ना, ये पहले से ही प्री इंस्टॉल होके आता है। ऐसा नहीं कि विंडो लैपटॉप के अंदर फिर से आपको विंडो वर्जन डालना पड़ता है, ऐसी चीजें यहाँ पे नहीं है। और जो इंटरफेस है ना, ये आपको एंड्रॉइड इकोसिस्टम का देखने को मिल जाता है। और हाँ, इसका मल्टीटास्किंग का भी फीचर मुझे अच्छा लगा। चलो इस मल्टीटास्किंग के फीचर को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यार आप मल्टीपल ऐप्स वगैरह ओपन करते हो, जैसे कि यहाँ पे आपने तीन चार ऐप ओपन करके रखे हैं, तो सारे आपको नीचे यहाँ पे ऐप्स शो होंगे। तो पहले ऐप से दूसरे ऐप में आप इजीली यहाँ पे स्विच हो सकते हो। जितने भी ऐप्स ओपन करके रखे हैं सारे आपको रिसेंट ऐप के अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बाकी हाँ, यहाँ पे कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे नीचे के साइड में आपको टॉगल देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे वाईफाई का टॉगल है, ब्लूटूथ का टॉगल है। उसके साथ साथ आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, मतलब लेक्चर का कुछ आपको रिकॉर्ड करना है तो लेक्चर की पूरी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे ले सकते हैं, डार्क मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई को भी सपोर्ट करता है, मतलब वाईफाई का मैक्सिमम स्पीड आपको इसके साथ देखने को मिल जाएगा। तो कनेक्टिविटी के कोई भी इश्यू आपको फेस यहाँ पे नहीं होंगे। चलो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ यूट्यूब ऐप को ओपन करके, और यहाँ पे हम साउंड क्वालिटी भी चेक करेंगे।
हुस्न तेरा तौबा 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 तौबा।
स्पीकर की क्वालिटी भी सही है, लेक्चर वगैरह अटेंड करोगे तो आपको सही आउटपुट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको बैक आने का भी यहाँ पे बटन देखने को मिल जाता है, इसको आप क्लिक करते हो तो इजीली आप बैक भी आ सकते हो। तो हाँ, बटन्स वगैरह सारे आपको लैपटॉप के ऊपर देखने को मिल जाते हैं। बाकी चलते हैं सेटिंग में, तो PrimeOS के अंदर आपको बेसिक सारे सेटिंग्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो भी आपको अपने हिसाब से कस्टमाइज करना है यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हो। बाकी आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि इस प्राइम बुक के अंदर ऐप स्टोर है कि नहीं, है प्राइम ऐप स्टोर, और इसके अंदर 50,000 प्लस आपको ऐप्स देखने को मिल जाते हैं। जो भी ऐप्स आपके रिक्वायर्ड है ये इजीली आप यहाँ से इंस्टॉल कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे प्राइम coding का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, coding वगैरह आपको करनी है तो। बाकी पीडब्ल्यू का भी ऐप देखने को मिल जाएगा, खान सर का खान एकेडमी भी आपको देखने को मिल जाएगी, अन अकेडमी के भी ऐप्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। उतना नहीं, यहाँ पे मैंने नेटफ्लिक्स भी सर्च किया तो यहाँ पे नेटफ्लिक्स भी देखने को मिल जाता है, तो उसके ऊपर मूवीज देखनी है तो वो भी आप कर सकते हो। बाकी यूट्यूब को भी आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। हाँ, तो मैं एक लाइन में बोल सकता हूँ कि मेरे स्टूडेंट व्यूवर्स के लिए सारे एजुकेशनल ऐप्स इजीली यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी आपको gaming वगैरह करनी है तो इस प्राइम बुक के अंदर एक फीचर देखने को मिलता है, वो है कि की मैपिंग। की मैपिंग को आप अपने gaming के बटन के साथ कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे कि मैं बीजीएमआई को ट्राई करता हूँ तो हाँ यार, इस लैपटॉप के अंदर आप बीजीएमआई जैसी गेम प्लेबैक कर सकते हो। जैसे कि इस पबजी के अंदर फायर बटन है, यहाँ पे मैंने की मैपिंग करके लैपटॉप का एक बटन सेट कर दिया। यहाँ पे मैं लैपटॉप के बटन्स का यूज करके इजीली गेम प्ले भी यहाँ पे कर सकता हूँ। तो ये की मैपिंग का भी इसका फीचर मुझे इंटरेस्टिंग लगा। अब बात करते हैं इसके बैटरी लाइफ की। बैटरी लाइफ आपको छह घंटा मिल जाएगी, तो इस छह घंटे के अंदर आप movies, videos, game, web series आसानी से स्ट्रीम कर सकते हो। और स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए ये बैटरी लाइफ अच्छी मानी जाएगी। और उतना ही नहीं, इसको चार्ज करने के लिए हमें Type-C का भी सपोर्ट देखने को मिलता है और लगभग एक घंटा लगता है फुल चार्ज होने में। बाकी हाँ, कनेक्टिविटी के भी रिगार्डिंग यहाँ पे कोई इशू नहीं होंगे, वाईफाई का सपोर्ट है, ब्लूटूथ का भी सपोर्ट देखने को मिलता है और यूएसबी के आपको दो पोर्ट देखने को मिल जाते हैं, मतलब कनेक्टिविटी एकदम सॉर्टेड देखने को मिल जाएगी। बाकी हाँ, मीटिंग्स वगैरह करनी है तो फ्रंट साइड में हमें दो मेगापिक्सल का कैमरा भी देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे आप वीडियो क्वालिटी चेक कर सकते हो। बाकी बात करते हैं अब इसके प्राइस की, तो ये Primebook wifi आपको सिर्फ ten thousand nine hundred ninety rupees के आसपास फ्लिपकार्ट के बिग दिवाली सेल के अंदर देखने को मिल जाएगा। बाकी आपके पास क्रेडिट कार्ड वगैरह है तो आपको और भी कम प्राइस में मिल सकता है। और इस प्राइस रेंज को आप देखते हो तो हाँ यार, बहुत सारे features के साथ देखने को मिल जाता है और स्पेशली स्टूडेंट को और वर्क प्रोफेशनल को ज्यादा टारगेट करता है। जैसे कि जितना मैंने यहाँ पे चेक किया था, इजी टू यूज इंटरफेस देखने को मिलता है, क्योंकि Android-based PrimeOS है और उसके साथ साथ मल्टीटास्किंग भी कर सकते हो और बहुत सारे एजुकेशनल ऐप भी आपको इसके साथ देखने को मिल जाते हैं, coding भी आप कर सकते हो और स्टोरेज को भी एक्सपांड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे एसडी कार्ड का भी स्लॉट देखने को मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से स्टूडेंट के लिए वगैरह रिकमेंडेड रहेगा। आपको बाय करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, यहाँ से आप इजीली बाय कर सकते हो। बाकी इस लैपटॉप का आपको कौन सा फीचर पसंद आया डेफिनेटली आप नीचे कमेंट कर सकते हो। और यहाँ तक वीडियो देख के आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। बाकी आपका कोई भी सजेशन फीडबैक नीचे जरूर कमेंट कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।